हिंदू नववर्ष और विक्रम संवत 2081 की हार्दिक बधाई व अनंत शुभकामनाओं के साथ मैं वैभव नाथ शर्मा आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं अपने YouTube channel Astro Vastu Remedies पर। दोस्तों, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं विक्रम संवत 2081 की, जो हिंदू नववर्ष है। हम लोग जानेंगे कि इस बार माता का आगमन, नवरात्रि का जो पहला दिन होगा, माता का आगमन किस तरह से होगा, नवरात्रि का प्रभाव हमारे आपके जीवन में क्या होगा, क्योंकि माता के आगमन और प्रस्थान का भी बड़ा महत्व है नवरात्रि में, चैत्र नवरात्रि में खास तौर पर। और नव संवत्सर 2081 जो हमारा हिंदू नववर्ष है, विक्रम संवत 2081, उसके बारे में भी ढेरों जानकारी मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं। इस नवरात्रि घोड़े पर सवार होकर के माता आने वाली है और हाथी पर उनकी विदाई होगी, यानी उनका प्रस्थान जो है वो गज पर होगा। इसका महत्व क्या होगा, कलश स्थापना का समय, मुहूर्त विशेष क्या होगा, और इस दिन से ही आरंभ हो रहे हिंदू नववर्ष विक्रम संवत्सर नव संवत्सर 2081 के बारे में भी कुछ बहुत खास, बहुत रोचक बातें हम लोग जानेंगे। और ये भी जानेंगे कि किन तीन विशेष राजयोगों में इस बार हिंदू नववर्ष आरंभ हो रहा है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आज नवरात्रि और हिंदू नववर्ष नव संवत्सर 2081 से रिलेटेड, उससे संबंधित बहुत अच्छी अच्छी रोचक जानकारियां मैं आपको देने जा रहा हूं। साथ ही साथ कलश स्थापना का नवरात्रि का विशेष मुहूर्त क्या रहेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। हिंदू धर्म में नव संवत्सर विक्रम संवत चैत्र शुक्ल प्रतिपदा की तिथि से आरंभ होता है। वैदिक पंचांग की गणना के अनुसार 9 अप्रैल से हिंदू नववर्ष विक्रम संवत 2081 आरंभ होने जा रहा है। इस दिन से ही चैत्र नवरात्रि भी आरंभ होती है। इस नव संवत्सर 2081 को कालयुक्त नामक संवत्सर के रूप में जाना जाएगा। करीब 30 वर्ष बाद नव वर्ष की शुरुआत जो है वो शुभ राजयोगों में होने जा रही है। 9 अप्रैल को हिंदू नववर्ष विक्रम संवत 2081 का पहला दिन होगा और इस दिन अमृत सिद्धि योग, सर्वार्थ सिद्धि योग, शश योग का संयोग भी बन रहा है। <clears throat> इस बार विक्रम संवत 2081 के राजा मंगल होंगे और शनि देव जो है वो मंत्री होंगे। सेनापति का कार्यभार शुक्र देवता संभालेंगे और संवत्सर का वाहन वृषभ यानी बैल होगा। ऐसे में पूरे साल शनि और मंगल का प्रभाव जो है इस संवत्सर में बना रहेगा। इस वर्ष को कई नकारात्मक घटनाओं वाला वर्ष भी माना जा रहा है, क्योंकि शनि मंगल की आपस की अति शत्रुता है और उनका प्रभाव रहने वाला है। माना जाता है कि जब राजा या किसी देश के प्रधानमंत्री और बाकी मंत्रियों के बीच अच्छा तालमेल होता है तो वहां सुशासन चलता है। लेकिन कालयुक्त वर्ष में मंगल देव जो है वो राजा हैं और शनि देवता मंत्री हैं, दोनों के बीच अति शत्रुता का भाव रहता है। ऐसे में इस वर्ष पर इनका नकारात्मक प्रभाव पड़े इसकी संभावना ज्यादा दिखती है।
इस 2081 के संवत्सर का नाम क्रोधी होगा। पंचांग भेद से क्रोधी को ही कालयुक्त भी कहा गया है। हमारे अलग अलग पंचांगों में किसी में क्रोधी नाम बताया गया, किसी में कालयुक्त बताया गया। इनके राजा मंगल हैं और मंत्री शनिदेव होंगे। इस वर्ष ग्रहों के दशाधिकार में सात विभाग जो हैं वो क्रूर ग्रहों के अधिकार में आ रहे हैं और तीन विभाग जो हैं शुभ ग्रहों को मिले हुए हैं। मंगल के राजा और शनि के मंत्री होने से यह वर्ष बहुत ही उथल पुथल वाला रहेगा। शासन में कड़ा अनुशासन आपको देखने को मिलेगा। तो ग्रहों का मंत्रिमंडल कैसे होगा वो समझ लीजिए। राजा मंगल देवता होंगे, मंत्री शनि देवता होंगे, धनेश भी मंगल देवता, दुर्गेश भी शनि देवता, रसेश गुरु, फलेश शुक्र और मेघेश जो है वो शनि देवता। आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि नवरात्रि में कलश स्थापना मुहूर्त इस बार क्या है और नवरात्रि से संबंधित कुछ बातें, फिर हम लोग लौट करके विक्रम संवत पर आ जाएंगे। नौ दिनों तक चलने वाले नवरात्रि, चैत्र नवरात्रि मंगलवार 9 अप्रैल को आरंभ हो रही है, तो कलश स्थापना का मुहूर्त क्या है ये भी जान लेना होगा। हिंदू धर्म में नवरात्रि का विशेष महत्व होता है। नवरात्रि के नौ दिनों में माता दुर्गा के अलग अलग स्वरूपों की पूजा आराधना की जाती है। माँ दुर्गा को सुख, समृद्धि और धन की देवी कहा गया। नवरात्रि के दौरान माँ दुर्गा की विधि विधान से पूजा की जानी चाहिए और हम लोग करते भी हैं जितना संभव हो जाता है। मान्यता है कि नवरात्रि में माँ दुर्गा की पूजा अर्चना करने वाले भक्तों पर माता रानी की कृपा सदैव बनी रहती है। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र नवरात्रि चैत मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से आरंभ होती है। नौ दिनों तक चलने वाली चैत्र नवरात्रि मंगलवार 9 अप्रैल को कलश स्थापना के साथ आरंभ होगी। इसके साथ ही हिंदू नववर्ष भी आरंभ हो जाएगा। मंगलवार को कलश स्थापना होगी। चैत्र नवरात्रि के पहले दिन शुभ मुहूर्त में घट स्थापना करने का विधि विधान है। शुभ मुहूर्त में मां दुर्गा की पूजा अर्चना से विशेष फल की प्राप्ति होती है। चैत्र नवरात्रि का समापन 17 अप्रैल 2024 को होगा। मां का आगमन और प्रस्थान क्या है? इस साल देवी का आगमन घोड़े पर हो रहा है और हाथी पर सवार होकर के मां प्रस्थान करेंगी यानी विदा लेंगी। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार देवी का घोड़े पर आना शुभ नहीं माना जाता है। मां हाथी यानी गज पर सवार होकर के प्रस्थान करेंगी, जिसे बहुत शुभ माना गया है। घोड़े पर आगमन के कारण राज्य में भय और युद्ध की स्थिति रहने की संभावना रहती है, जबकि हाथी पर विदा होने से सीजन में अच्छी बारिश की संभावना जताई जाती है। पूजा विधि क्या हो? सुबह उठ करके जल्दी स्नान कर लें, किसी फिर पूजा स्थान पर गंगा जल डाल करके उसको साफ शुद्ध कर लें। घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करें। मां दुर्गा को गंगा जल से या शुद्ध जल से आप अभिषेक करें। माता को अक्षत, सिंदूर और लाल पुष्प अर्पित करें। प्रसाद में प्रसाद के रूप में फल और मिष्ठान का आप उनको भोग लगाएं। धूप और दीप जला करके दुर्गा चालीसा का पाठ करें या फिर आप दुर्गा सप्तशती का पाठ स्वयं भी कर सकते हैं अगर आपका अभ्यास है, आदत है, नहीं तो किसी ब्राह्मण से करा सकते हैं। उसके उपरांत आपको माता की आरती करनी चाहिए।
मां को भोग लगाना चाहिए। इस बात का ध्यान रखें कि भगवान को सिर्फ सात्विक चीजों का ही भोग समर्पित किया जाता है। मां दुर्गा की पूजन सामग्री में आप क्या-क्या चीजें प्रयोग में लेंगे, क्या-क्या चीजें आमतौर पर प्रयोग में आती हैं। आम के पत्ते, अक्षत, चावल यानी लाल कलावा, गंगा जल, चंदन, नारियल, कपूर, जौ, गुलाल, लौंग, इलायची, पांच पान के पत्ते, सुपारी, मिट्टी का बर्तन कलश के लिए और पूजन सामग्री रखने के लिए, भोग इत्यादि के लिए आपको बर्तन चाहिए होगा, फल, मिट्टी के बर्तन, श्रृंगार का सामान, आसन, कमलगट्टा इत्यादि। कलश स्थापना की आवश्यक सामग्री क्या है? कलश स्थापना के लिए अनाज, मिट्टी के बर्तन, पवित्र मिट्टी, कलश, गंगाजल, आम या अशोक के पत्ते, सुपारी, जटा वाला नारियल, लाल सूत्र, मौली, इलायची, लौंग, कपूर, रोली, अक्षत, लाल कपड़ा और फूल इत्यादि। नवरात्रि के हवन में पूजा के लिए कौन-कौन सी सामग्री, जिसे हविष्य कहते हैं, जो आप हवन में आहुति डालते हैं, क्या-क्या चीजें होती हैं वो भी समझ लेना चाहिए। पीपल का तना या छाल, बेल, नीम, पलाश, चंदन की लकड़ी, अश्वगंधा, मुलेठी की जड़, तिल, चावल, लौंग, गुलर की छाल, गाय का घी, लोबान, इलायची, शक्कर और जौ, ये चीजें प्रमुखता पर हैं। कुछ लोग उसमें कमलगट्टा वगैरह का भी प्रयोग करते हैं, गेहूं वगैरह भी, चावल वगैरह भी प्रयोग में लेते हैं। तो ये तो बात रही माता की पूजा की, पूजा की सामग्री की, कलश स्थापना की, क्या-क्या चीजें सामग्री आपको चाहिए। अब हम लोग जानेंगे कि कलश स्थापना का विशेष मुहूर्त क्या है। घट स्थापना का मुहूर्त जो सुबह का है वो छह बजकर के बारह मिनट से शुरू हो रहा है और दस बजकर के तेईस मिनट तक रहेगा। इस बार ये अवधि बहुत अच्छे समय के लिए मिल रही है, कुल चार घंटे ग्यारह मिनट के लिए ये अवधि हम लोगों को प्राप्त हो रही है। अमूमन ये अवधि एक सवा घंटे या पचास मिनट, चालीस मिनट ऐसे होती थी, मूलतः ऐसी होती है। और इसके बाद अगर मान लीजिए आप सुबह छह बारह से लेकर के दस तेईस तक आप कलश स्थापना नहीं कर पा रहे हैं, तब क्या करें? अगर आप अभिजित मुहूर्त में दोपहर में कलश स्थापना करना चाहते हैं, बारह बजकर के तीन मिनट से शुरू होता है और बारह बजकर के तिरपन मिनट तक ये मुहूर्त रहने वाला है, तो ये कुल पचास मिनट की अवधि का दोपहर का अभिजित मुहूर्त का भी एक आपको संयोग मिल जा रहा है, प्राप्त हो रहा है। तो ये तो बात रही नवरात्रि में कलश स्थापना, देवी की पूजा इत्यादि की। अब हम लोग लौट करके फिर से हिंदू नववर्ष पर आते हैं। अब हम जानते हैं कि हिंदू नववर्ष में कौन-कौन सी घटनाएं हो सकती हैं, हिंदू नववर्ष का फलादेश, nav samvatsar का पूरा प्रभाव हमारे देश पर, आम जनमानस पर क्या पड़ेगा। इस वर्ष <clears throat> इस वर्ष बनेगा विश्वघस्त्र पक्ष। विश्वघस्त्र पक्ष का अर्थ यह है कि कई बार सूर्य चंद्र की स्पष्ट गणित प्रक्रिया के कारण किसी पक्ष में दो बार तिथि का क्षय हो जाने से तेरह दिन का पक्ष आ जाता है। इसे विश्वघस्त्र पक्ष भी कहते हैं। इस पक्ष को इसलिए अशुभ माना गया है क्योंकि महाभारत में भी तेरह दिन के पक्ष के अशुभत्व के संबंध में वर्णन मिलता है। इसी पक्ष के कारण महाभारत के युद्ध का इतना भीषण प्रभाव देखने को मिलता है। वर्ष 2024 में भारत में अल्पवृष्टि के योग बनते हैं। ये जो संवत्सर 2021 है, इसका मौसम के ऊपर क्या प्रभाव रहेगा उसके बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं। तो कहीं वर्षा अच्छी होगी तो कहीं सूखा निर्मित रह सकता है, गर्मी सामान्य रहेगी लेकिन बारिश और ठंड बढ़ सकती है। असामान्य जलवायु के चलते सेहत पर भी इसका भारी असर रह सकता है। भारत में वर्ष 2024 में राहु, मंगल, शनि और सूर्य के कारण प्राकृतिक प्रकोप बढ़ सकते हैं। तूफान, चक्रवात, भूकंप और बाढ़ से लोगों को बचना होगा। इस बार भूकंप और चक्रवात के कारण जान माल के नुकसान की ज्यादा आशंका व्यक्त की जा रही है। भारत में कोई नया रोग, कोई नई महामारी के आने के योग भी दिखते हैं। केतु के कारण वायरल संक्रमण होने की संभावना है, जिसके चलते लोगों में बेचैनी बहुत रहेगी, मानसिक तनाव बढ़ सकता है। लोगों को अभी से ही अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखने और इम्यून सिस्टम को मजबूत करने पर ध्यान देना होगा। वर्ष 2024 में मंगल, शनि और राहु के प्रभाव के चलते भारत में राजनीतिक उथल-पुथल पिछले वर्ष की अपेक्षा ज्यादा दिख सकता है। राजनीतिक पार्टियों में शत्रुता की भावना बढ़ सकती है। झूठे आरोप और प्रत्यारोप के चलते नफरत बढ़ेगी। किसी बड़े राजनेता को पद त्यागना पड़ सकता है या किसी बड़े राजनेता का निधन भी हो सकता है। भारत के किसी दो नेताओं पर हमले, प्राणघातक हमले की भी संभावना बनती है। कई नेताओं को कानूनी सजा भी मिल सकती है क्योंकि अगले वर्ष का मंत्री शनि देवता है। भाजपा की अपेक्षा कांग्रेस का प्रभाव तेजी से बढ़े, जिसके चलते देश में राजनीतिक अस्थिरता पैदा हो, ऐसी संभावना कही जा सकती है। भारत वर्ष के मध्य में भारत की पश्चिमी और पूर्वी सीमा पर तनाव चरम पर होगा। भारत पर कोई बड़ा हमला होने की संभावना भी बनती है। अप्रैल, मई, जून, जुलाई और अगस्त का माह भारत के लिए कठिन रहने वाला है। पश्चिम बंगाल और उत्तर पूर्वी भारत में ज्यादा अशांति रहने की स्थिति दिखती है, यानी भारत में आंतरिक संघर्ष बढ़ने की संभावना बनती है। महंगाई रहेगी या नहीं रहेगी ये भी जान लेना बहुत आवश्यक है। आने वाले वर्ष 2024 में महंगाई बढ़ेगी क्योंकि अतिवर्षा, तूफान आदि प्राकृतिक आपदा के चलते देश के अधिकतर क्षेत्रों में फसल नष्ट होने के आसार बनते हैं। 2024 में उत्पादन में कमी के चलते कीमतों में वृद्धि होने की संभावना दिखती है। पेट्रोल के दाम में भी बढ़ोतरी के योग दिखाई देते हैं।
देश की अर्थव्यवस्था में कुछ सुधार दिख सकता है, रियल एस्टेट में थोड़ी तेजी आ सकती है, सोने के भाव बढ़ते जाएंगे। इस साल अच्छी वर्षा के योग बनते हैं और प्रजा सुखी और संपन्न रहे ऐसी उम्मीद की जा सकती है। रस वाले पदार्थों का, फलों का उत्पादन अच्छा होगा। देश में धर्म कर्म के कार्य भी अधिक होंगे, जनता के प्रभाव में भी वृद्धि देखने को मिलेगी और कई बार जनता का प्रभाव सत्ता पर अधिक दिख सकता है और जनहित के कार्यों में राजा का फोकस अधिक रहे। महिलाओं से संबंधित कई बड़े और लाभकारी निर्णय लिए जा सकते हैं। विभिन्न क्षेत्रों में महिलाओं का प्रभाव भी बढ़ेगा। तो कुल मिलाकर के कह सकते हैं कि ये जो स्थिति है मिले जुले प्रभाव लेकर के आ रही है। कहीं आपको मंगल का प्रभाव ज्यादा दिखेगा तो कहीं शनि का प्रभाव ज्यादा दिखेगा और शनि मंगल के आपस के बैर की वजह से प्रकृति के ऊपर भी कुछ प्रकोप आएगा, आम जनमानस भी उसके चलते परेशान हो सकता है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे YouTube channel से प्राप्त होती हैं वह निश्चित ही पसंद आएंगी। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर जरूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies. नमो नारायण।